Assalamualaikum Dosto kaise हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम कुछ ज़रूरी खबर, ज़रूरी जानकारी जो आ रही है वो आप तक पहुंचाने वाले हैं। तो अगर आप लोग kuwait में रहते हैं, kuwait के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर से देख लें। सबसे पहली खबर एक फ्लाई दुबई के हवाले से है जो काठमांडू से उड़ान भरती है दुबई के लिए, लेकिन जैसे ही वो फ़्लाइट उड़ान भरती है फ़्लाइट के इंजन में आग लग जाता है। जैसा कि आपने शुरू में वीडियो क्लिप या सामने स्क्रीन पर आप वीडियो क्लिप के माध्यम से देख सकते हैं कि फ़्लाइट के इंजन में भयंकर आग लग जाता है। बताया गया है कि बाद में इस फ़्लाइट को अल्हम्दुलिल्लाह सुरक्षित तरीके से उतार लिया जाता है। इस फ़्लाइट में तकरीबन एक सौ उनहत्तर मुसाफिर सवार थे। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मुसाफिर सुरक्षित हैं, किसी को कोई ज़्यादा परेशानी का सामना नहीं करना पड़ा है। लेकिन वक्ती तौर के लिए मुसाफिर तमाम डर गए थे जब फ़्लाइट में आग लग गई थी। अल्हम्दुलिल्लाह फ़्लाइट को सुरक्षित तरीके से लैंड करा लिया गया है। तो तमाम लोगों के लिए एक लाइक ज़रूर करते हैं जो लोग इस फ़्लाइट में सफ़र कर रहे थे। इसके साथ अगली अपडेट ये है कि kuwait एमओआई की टीम ने तकरीबन चालीस से ज़्यादा गैर मुल्कियों को kuwait के अंदर गिरफ़्तार किया गया है जो रेसिडेंस लॉ, लेबर लॉ और अलग-अलग तरह की खिलाफ वर्जियों में शामिल थे। बताया जा रहा है कि इस वक्त kuwait के अंदर लगातार अभी भी चेकिंग अभियान चल रहा है और जो लोग रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करते हैं या जो लोग अलग अपने कफील से अलग काम करते हैं, ऐसे लोगों को गिरफ़्तार किया जा रहा है। ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ लगातार कानूनी कार्रवाई की जा रही है। और साथ में ये कहा जा रहा है कि जो kuwait के रूल्स रेगुलेशंस है उसकी पाबंदी तमाम लोग ज़रूर से करें। इसके साथ अगली अपडेट ये है कि kuwait में तकरीबन एमओआई की टीम ने एक कैंपेन चलाया जिसके नतीजे में दस से ज़्यादा गाड़ियों को जब्त किया गया है जो रूल्स रेगुलेशंस की पाबंदी नहीं कर रहे थे, खिलाफ वर्जी कर रहे, जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर इमेज के माध्यम से देख सकते हैं। इसके साथ ही बताया जा रहा है कि आज से kuwait के अंदर तमाम तर सेक्टर ओपन कर दिए जाएंगे। ईद की छुट्टी आज से समाप्त हो चुकी है, सारा कामकाज kuwait के अंदर आज से शुरू कर दिया जाएगा। इसके साथ अगली अपडेट ये है कि kuwait में रमज़ान के महीने के दौरान तकरीबन 600 से ज़्यादा लोगों ने kuwait के अंदर इस्लाम कबूल किया है। जी हाँ तो 600 से ज़्यादा लोगों ने रमज़ान के महीने के दौरान kuwait के अंदर इस्लाम कबूल किया है। दोस्तों ये थी आज की kuwait की कुछ ज़रूरी खबर, ज़रूरी जानकारी जो आप लोगों को बता दी गई है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएं और जो दोस्त चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो देखने से तो बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक रखिए अपना ख्याल, ओके, खुदा।